स्टीफ गुरकपूर सैक्षिक प्रमार पत्रवा पैनकार्ड को कूट रचित कर दूसरे के नाम पर नौकरे प्राप्त करने वाले फर्जी अध्यापक को गिरफतार किया है जिसके संबंद में गुरकपूर स्टीफ के प्रभारे इंस्पेक्टर सत्य प्रकास सिंग ने बताया कि मुक्विर के सूशना पर अभियुक्त को गिरफतार किया है जिसके पहचान ग्यान प्रकास अतीश पुत्र सिवजी यादो शाकिन ग्राम मठमेला थाना गडवार चनपत बलिया के रूप में हुई है जिसके पास से एक पैन कार्ड की फोटो कॉपी, एक अस्थान तरन प्रार पत्र की फोटो कॉपी, एक परिवार रजिस्टर की फोटो कॉपी, क्यान प्रकास अतीश के नाम से सक्षक दस्तावेजों की फोटो कॉपी, दो मोबाइल फोन, दो साथ रुपेन नगद बरामत क सक्षकों के बारे में अभी प्राप्त किये गया है तथा अन्य शोतों से ग्यात हुआ कि जैप्रकास यादो सहायक अध्यापक प्राथमे की विद्याले पूरे रश्रा बलिये में नौकरी कर रहा है जिसका वासतविक अनाम ग्यान प्रकास अतीश है जो जैप्रकास यादो पुट्र हरीन रियादो निवासी ग्राम शीनगर थाना सलिम पूर चन्पत दिवरिया के सेक्षिक दस्तावीच के आधार पर नौकरी कर रहा है इस सूशना को और विक्सित कर ग्यान प्रकास अतीष जो जैप्रकास यादों के सक्षिक दस्तावेश के आधार पर नौकरी करने वाले बी आर सी कारियाले पकवा इनार गेट के पास चन्पत बलिया से ग्रिफतार कर लिया गया पूस्ताश में अभियुक्त ने बताए कि उसका वास्तविक नाम ग्यान प्रकास अतीष है हाई स्कूल की परिक्षा 2006 बाल विद्या भवन हाईर सिकंडरी स्कूल रतन बलिया से एवं वर्ष दो हसार आथ में इंटरमीडियर की परिक्षा रामदाश इंटर कॉलेज सक्रिया नमबर एक बलिया से एवं असनातक परिक्षा किसान इसनातकोत्तर महाविद्याले रक्सा गरवार बलिया से पास किया है उसने अपनी नौकरी के लिए दस्तावेज स्वैम और राजु यादो पुत्र राम रतन यादो साकिन रक्सा रतसई बलिया को उपलब दिकराए थे राजु यादो ने ही सैक्षिक दस्तावेज चैप्रकास यादो के नाम का उपलब दिकराया था फिर इन लोगों द्वारा बीये के अंक पत्र में हेर फेर की कूट रशना करके वा सहाय का ध्यापक के पद पर न्युक्त हुआ था गिरिफतार अभ्युक्त के विरुद थाना रस्रा जनपद बलिया पर धारा 419, 420, 466, 478, 471 आईपीसी में पजिकरित कर अग्रिम विधी कारवाई अस्थानी पुलिस द्वारा की जा रही है गिरिफतार करने वाली पुलिस टीम में गुरखपूर की स्टेफ प्रभारी इंस्पेक्टर सत्य प्रकास सेंग, हेड कॉंस्टेबल जस्वंत सिंग, आशितोस तिवारी, अभिनास तिवारी, महींड प्रताब सिंग, रर्धीर सिंग, सहित अन्यलोग शामिल रहे झाल